नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें कि 19 अगस्त सोमवार को राखी का त्योहार मनाया जाएगा, यानी कि कल। हालांकि राखी के दिन बहन अपनी भाई के कलाइयों पर रक्षा सूत्र बांधकर उनसे वचन लेती है अपनी रक्षा का। हालांकि ये तब से शुरू हुआ जब राजसूय यज्ञ में द्रौपदी ने भगवान कृष्ण को रक्षा सूत्र के रूप में अपने आंचल का टुकड़ा बांधा था, तब से राखी की परंपरा चली आ रही है। हालांकि बता दें कि जिस तरह से रक्षाबंधन के त्योहार को लोग लेकर लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान थे। हालांकि जो खबरें निकलकर सामने आ रही थी वो ये थी कि भद्रा काल रहेगा, तो जो बहनें हैं वो काफ़ी ज़्यादा, कहा जाए तो बहनें काफ़ी ज़्यादा चिंतित थी कि अपने भाई को वो कितने बजे और किस समय पर राखी बांधेगी और किस तरह से तैयारियां करेगी। ये काफ़ी बड़ी बात हो जाती है क्योंकि रक्षाबंधन को लेकर बहनें काफ़ी ज़्यादा उत्सुक रहती है। हालांकि भाइयों के अंदर भी अपने बहनों के लिए जो प्रेम होता है वो रक्षाबंधन पर पूरी तरह से निकल कर आता है। लेकिन आपको बता दें कि घबराने की जरूरत नहीं है। हम आपको आइए साझा करते हैं कि किस समय पे आप अपने भाई को राखी बांधे, कब भद्रा काल रहेगा, कब आप अपने भाई को बिना किसी संकोच के राखी बांध सकते हैं, अपने तैयारियां कर सकते हैं। आइए हम आपके बीच साझा करते हैं। इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा काल लगने की वजह से लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं। बहनों को चिंता है कि भद्रा के चलते वो कब और कैसे भाई की कलाई पर अपने स्नेह की डोर बांधेगी। ऐसे में ज्योतिषीचार्य ने बताया कि इस बार रक्षाबंधन पर भद्रा काल लगेगा जरूर, लेकिन पृथ्वी लोक पर इसका कोई प्रभाव नहीं रहेगा। जी हाँ, ज्योतिषी ने बताया कि रक्षाबंधन श्रावण शुक्ल पूर्णिमा को मनाया जाता है और इस बार पूर्णिमा 19 अगस्त को रात ग्यारह बज के पचपन मिनट तक ही रहेगी, इसलिए रक्षाबंधन का त्योहार भी इसी दिन मान्य है। वहीं 19 अगस्त को दोपहर एक बज के तैंतीस मिनट तक भद्रा रहेगी, लेकिन चंद्रमा के मकर राशि में होने के कारण भद्रा का निवास पाताल लोक में रहेगा, इसलिए धरती के सभी शुभ कार्य पर भद्रा का प्रभाव बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। अतः पूरे दिन बिना निसंकोच रक्षाबंधन का पर्व मनाया जा सकता है। आपको केवल राहु काल में राखी बांधने से बचना होगा। जी हाँ, आपको बता दें कि वो राहु काल कब और कितने समय पर रहेगी, तो रक्षाबंधन के लिए राहु काल भी लगने वाला है और इस दिन सुबह सात बजकर इकतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर आठ मिनट तक राहु काल रहने वाला है।
वही राखी बांधने का शुभ मुहूर्त बता दें आपको, राखी बांधने का सबसे अच्छा मुहूर्त दोपहर एक बज के छियालीस बजे से शाम चार बज के उन्नीस बजे तक रहेगा। यानी राखी बांधने के लिए पूरे दो घंटे तैंतीस मिनट का समय मिलेगा आपको। इसके अलावा आप शाम को प्रदोष काल में भी भाई की कलाई पर राखी बांध सकती हैं। इस दिन शाम छः बज के छप्पन बजे से रात नौ बजकर सात मिनट तक प्रदोष काल रहेगा। वही आपको बता दें कि रक्षाबंधन आप मनाने की सोचे तो किन तैयारियों से कैसे कैसे आप तैयारियां कर सकते हैं। रक्षाबंधन के दिन सुबह स्नान आदि के बाद साफ सुथरे वस्त्र धारण करें। फिर ईश्वर की आराधना के बाद एक थाल में रोली, चंदन, अक्षत, दही, रक्षा सूत्र और मिठाई रखें। घी का एक दीपक भी प्रज्वलित करें। रक्षा सूत्र और पूजा की थाल सबसे पहले भगवान को समर्पित करें। इसके बाद भाई को पूर्व या उत्तर की तरफ मुंह करवाकर एक चौकी पर बैठाएं। पहले भाई को तिलक लगाएं, रक्षा सूत्र बांधें, इसके बाद उसकी आरती उतारें, फिर मिठाई खिलाकर भाई की मंगल कामना करें। ध्यान रहे कि रक्षा सूत्र बांधते समय भाई और बहन का सिर खुला नहीं होना चाहिए। रक्षा बंधवाने के बाद माता-पिता या गुरुजनों का आशीर्वाद लेना न भूलें। वहीं तत्पश्चात बहन को सामर्थ्य के अनुसार उपहार दे। उपहार में ऐसी वस्तु दे जो दोनों के लिए मंगलकारी हो। काले वस्त्र या नुकीली धारदार वस्तुएं भेंट करने से बिल्कुल भी बचे। तो जैसा कि आपको जो परेशानी हो रही थी भद्रकाल को लेकर, आप काफ़ी ज़्यादा चिंतित थे, तो वो हमने जिस समय आपको बताया है उस समय में आप राखी बांधिए अपने भाई के कलाइयों पर। और जैसा कि मैंने बताया कि काले वस्त्र या किसी नुकीले चीज़ों को भेंट देने से बचे। हालांकि किस तरह से आप अपने भाई को राखी बांधे हैं, कौन सी विधि आप कर सकते हैं, हमने आपके बीच सब कुछ समझ किया। तो आप भी राखी मनाइए और आप सभी को राखी की अटूट बंधन की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।